हाय गाइस, सो आप सभी का काफ़ी ज़्यादा डाउट्स आ रहे थे related to your admission process, जो कि आज के वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ। इस वीडियो का एक नेक्स्ट पार्ट में मैं कल अपलोड करूँगा, तो अगर कोई भी डाउट आप सभी का अगर छूट जाता है तो प्लीज़ आप लोग मुझे एक बार कमेंट कर देना इस वीडियो का, ताकि मैं कल के वीडियो पे उसको कवर कर सकूँ। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते चलिए। तो पहला जो आप सभी का डाउट है कि can C V T A P S student take part in non C V T admission. तो आपने शायद देखा होगा जो भी आसाम गवर्नमेंट की तरफ से जो भी आपका एडमिशन प्रोसेस का जो भी नोटिफिकेशन आया है उस पर लिखा है कि अभी नॉन सी वी टी एडमिशन चलेगा, उसके बाद सी वी टी एडमिशन चलेगा। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट सोच रहे हैं कि अगर मैंने सी वी टी दे दिया है तो क्या मैं अभी नॉन सी वी टी एडमिशन में पार्ट ले सकता हूँ या फिर नहीं। तो इसका सीधा सा आंसर है कि हाँ, आप ले सकते हो एंड आपको लेना भी चाहिए। ठीक है, नॉन सी वी टी एडमिशन यानी आपको इधर पे बस क्लास ट्वेल्व का मार्क्स को डालना है और इस पर अगर एडमिशन होगा तो क्लास ट्वेल्व के मार्क को काउंट किया जाएगा, एच एस का मार्क को काउंट किया जाएगा, आपके सी वी टी का मार्क्स को इधर पे नहीं लिया जाएगा काउंट पे। ठीक है, यानी आपका अगर एच एस का मार्क अगर अच्छा है तो आपको इधर पे एडमिशन मिल जाएगा। उसके बाद अगर किसी स्टूडेंट का इधर पे एडमिशन नहीं मिलता है और उसके बाद अगर आपने सी वी टी दिया है तो जाके आपको सी वी टी एडमिशन पे पार्ट लेना है। ठीक है, आई होप वीडियो में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट था वो मैंने कवर कर दिया है कि आपको एडमिशन प्रोसेस पे अभी पार्ट लेना है और उसके लिए पहला चीज़ आपको क्या करना होगा, आपको SAMARTH PORTAL पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। एक चीज़ मैं और बताना चाहता हूँ कि SAMARTH PORTAL रजिस्ट्रेशन का कोई भी लास्ट डेट नहीं है। ठीक है, आप उसको अप्लाई कभी भी कर सकते हो, लेकिन आपको इतना ध्यान में रखना चाहिए कि कॉलेज सिलेक्शन से पहले अप्लाई हो जाना चाहिए ताकि आपको कॉलेज सिलेक्शन करते वक्त कोई भी प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े। कॉलेज सिलेक्शन का डेट कितना से कितना है आपको पता है, ट्वेंटी सेवन से यानी परसों से लेके आपका टू जुलाई सेकेंड जो सॉरी सेकेंड जून सेकेंड जून तक चलेगा। ठीक है, ट्वेंटी सेवेंथ मई से लेके टू जून तक आपका सेकेंड जून जून तक आपका एडमिशन प्रोसेस में जो भी कॉलेज सिलेक्शन या फिर प्रोग्राम सिलेक्शन का पार्ट है वो चलेगा। ठीक है, तो नेक्स्ट जो डाउट है हमारे पास वो है कि अभी एज ए स्टूडेंट आपको क्या करना चाहिए। तो आपको तीन चीज़ कर लेना चाहिए। एक तो SAMARTH PORTAL रजिस्ट्रेशन, उसके बाद अगर आपके पास इनकम सर्टिफिकेट नहीं है तो उसको बनवाना चाहिए। अगर किसी को इनकम सर्टिफिकेट बनवाना है तो आप मेरे साथ कंटेक्ट कर सकते हो, आपको मैं वो प्रोसेस बता के देख सकता हूँ, या फिर वो आ, मतलब मेरे पास जान पहचान वाले वो है जिनसे बात करवा के मैं आपका जो भी एडमिशन प्रोसेस में जो भी आपका कास्ट सर्टिफिकेट इनकम सर्टिफिकेट है उसमें थोड़ा हेल्प मैं कर सकता हूँ आप सभी का। ठीक है, अगर चाहिए तो आप मेरे साथ कंटेक्ट एक बार कर लेना। ठीक है, और साथ ही साथ स्टूडेंट को ये भी कर लेना चाहिए कि जब भी आपका college selection program selection start हो जाए उसके बाद आपको प्रोग्राम सिलेक्शन कर लेना चाहिए। और प्रोग्राम सिलेक्शन करते वक्त आपको ध्यान में रखना है कुछ चीज़ें जो कि मैं कल के वीडियो में बताने वाला हूँ। तो कल से पहले आपको इसको लेके कोई भी डाउट अगर दिमाग में आए तो आप सीधा जाके आपको कॉमेंट सेक्शन यूज़ करके कॉमेंट सेक्शन पर आपको कॉमेंट डाल देना है। ठीक है, तो नेक्स्ट कुछ मैंने कमेंट मैंने उठाया है नीचे से जो कि मैं आज के वीडियो में मैंने सोचा है कि आंसर करूंगा। तो पहले जो पूछा गया कमेंट है वो है कि सीवीटी प्रोग्राम सिलेक्शन करूं या फिर नॉन सीवीटी प्रोग्राम कौन सा अच्छा होगा, या दोनों कर लूँ, बाद में किसी एक मेरिट लिस्ट में नाम आए तो वो चूज़ कर लूँगा, ऐसा होगा क्या? तो जी हाँ, ऐसा ही करना है। जैसे मैंने बोला है कि आपको अभी सीवीटी नॉन CUET वो सब सोचना नहीं है। अभी जो एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगा जो कि नॉन CUET admission रहेगा उस पर आपको पार्ट लेना है। उसके बाद अगर नॉन CUET में एडमिशन नहीं होता है देन जाके आपको CUET प्रोग्राम में बाद में जाके एडमिशन के लिए अप्लाई फिर से कर लेना है, ठीक है। लेकिन अगर आपका एचएस का मार्क अच्छा है तो अभी आपका एडमिशन प्रोसेस हो जाएगा कंप्लीट, उसके बाद आपको CUET पार्ट में फिर से एडमिशन लेने का कोई भी ज़रूरत नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो डाउट हमारे पास है वो है कि सर रिचेकिंग पे भेजा है मैंने, मार्क्स अगर बढ़ जाए तो क्या होगा, ओल्ड मार्क्स ही रहेगा या फिर SAMARTH PORTAL पे अभी के लिए या फिर न्यू मार्क्स अपलोड करना होगा। तो देखिए आपका रिचेकिंग का जब तक आपका मार्क्स आएगा तब तक आपका एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। और अभी का जो भी आपका करंट मार्क्स है उसी को आपको SAMARTH PORTAL पे अपलोड करना होगा जब भी आप प्रोग्राम सिलेक्शन करोगे। अभी के लिए आप रिचेकिंग के लिए तो कुछ भी मार्क्स आपको नहीं मिला है और अभी अभी वो अपलोड नहीं कर पाओगे क्योंकि रिचेकिंग का मार्क्स आते आते कम से कम एक महीना तो लग जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट डाउट क्या है? नेक्स्ट डाउट यही है कि भैया आप क्या ASSAM UNIVERSITY B L L B course के लिए ट्वेल्थ का मार्क्स को मार्क्स से एडमिशन होगा क्या? तो जी हाँ, ASSAM UNIVERSITY से ये नोटिफिकेशन दे दिया गया है कि इस बार से ऐसा होगा कि eighty percent seat from each department will be filled up by class twelfth marks and twenty percent जो भी सीट रहेगा वो CUET के मार्क्स से एडमिशन दिया जाएगा। यानी आपको अगर CUET मार्क्स से एडमिशन लेना चाहिए, अगर लेना है देन आप उसके लिए भी अप्लाई इस बार से कर सकते हो। कट ऑफ कितना जाएगा OBC NCL के लिए वो मैं अभी फिलहाल नहीं बता सकता जब तक एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट ना हो, ठीक है। आ, उसके बाद और एक डाउट है, please make a detail video on FYUG program, जो कि मैं कल के वीडियो में डिस्कस करूंगा। अभी डिस्कस करने के लिए ये वाला टॉपिक नहीं है। लेकिन और एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि अभी जो अभी जो एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है SAMARTH के लिए वो कौन से कौन से कॉलेज के लिए है, क्या वो ASSAM UNIVERSITY के लिए है या फिर नहीं है। तो देखिए ये जो एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है जिस पे आपने SAMARTH PORTAL पर आपने अप्लाई कर लिया है, अभी प्रोग्राम सिलेक्शन करना है, वो बस उन सब कॉलेजेस के लिए है जो एफिलिएटेड है ASSAM UNIVERSITY के अंदर में, यानी गुरुचरण कॉलेज, काछार कॉलेज, राधा माधव कॉलेज, उन सब चीज़ों के लिए, उन सब जितने भी कॉलेज है उन सब के लिए अभी एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगा। बाकी यूनिवर्सिटी के जो मेन कैंपस है उसका एप्लीकेशन अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है, उसका एप्लीकेशन का प्रोसेस जो है वो बाद में वेबसाइट पे दे दिया जाएगा और जब दिया जाएगा मैं आपको अपलोड करके वो सब चीज़ें बता दूंगा, ठीक है। इसके लिए आपको क्या करना है कि चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर देना है, साथ ही साथ नीचे एक ग्रुप का लिंक मैंने दिया है उसको भी ज्वाइन कर लेना है ताकि आपका एडमिशन प्रोसेस पे जो भी आपको हेल्प चाहिए वो ग्रुप से डायरेक्टली मेरे साथ कनेक्ट करके आप पूछ सकते हो या फिर जो भी हेल्प चाहिए वो हम कर सकते हैं ग्रुप पे, ठीक है। तो प्लीज़ अब आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लेना नीचे से, और साथ ही साथ वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को एक बार लाइक करके, वीडियो को शेयर करके, साथ ही साथ चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर देना। Thank you, good night.